दूटोगे अगर मुलकों मुलकों मिलने के नहीं नायाद केंपने तालबाद को मतला किया जाता है कि इनके राइटिंग मेंट्स को हया किये जाएंगे आप अपने सवालाद इन पर नोट करें University of Wales से Islamic Banking में PhD करके अपने इल्फ से मुलकी और गैर मुलकी इदारों में Islamic Ethics and Tradition और Economics जैसे मजामीन को मुलकी आलापाई Universities जिसमें आगाभाण University, Lamps, IBM और मन्जाब University काफले जिकरें तद्रिसी अमल से अनजान किया गैर मुलकी Universities में Swansea और University of Exagger काफले जिकरें यही नजी, in land में इदारा UI UK में विदमाग से अनजान देने के साथ-साथ मुलकी और गैर मुलकी सदा पर मसाजिद में हुदबा दिये और टेल्पियन पर अपना पिगाम आम किया मैं गुजारिश करती हूँ तमाम हाज़ीन से कि वतालियों की भरपूर गोंच में डाक्टर खालिट जही का स्टेज़ पर इसक्वा दिया बिसमिल्ला रखाइब मुखसर्मा डॉक्टर खाल स्टेज़ पर इसक्वा पॉजर मसुत अच्वा सब्सक्राइब सिर्ट फ्रडी सेंट्र के मैं आप सब का बहुत शुकर बिलाएब कि आपने मुझे से कि एक कालिबिन मैं खद्ना केने वाला था वाले कि रिवायती बात है खद्ना को कुई मैं खद्ना को को यह हैसियत दी कि मैं आपके सामने इस्लाम के मैंशत के एक्ताम इपारिए अपने खालात के शुक्त मैं अपने की प्याडात पेश्ट करूँगा यानि जो बात मुझे को समयना है इस दुनिया में इस एक्तमाद और कॉंफिडेंस के साथ कि मैं जो बात कर रहा हूं वो हद्नी बात है ये अल्लार के पहनंबर जो बात समझा है मैं उसको पेश्ट करूँगा मैं मुझारमा कॉय साथ सुनके गुल्यादी कोर पर एक उस्तावी और तोड़ा सा सडियल उस्तावी इसनिये मैं इक्तदाम में एक रेडियो आप कोई कहना चाहता हूं कि मैं जाहूर से आप से भुख्रू करने आए आप इस तब आपस में भुख्रू करने हैं मैं मेरी कंसेंट्रेशन तर को जाए मैं आपको दे रहा हूं और आपस तब आप भुख्रू करें तो मैं आपके अपना सबख इसको कहने रहता तो बुल जाओंगा सो प्लीज आइंडी को अपड़ेट दिनी और अभी जो पाय साथ में बात परमाई थी बड़ी एहम बात है कि अखलापियाद गुन्यादी अखलापियाद ये हम मुसल्मानों का तुर्रा इंत्याद होना जाए और मैं ये देख पर बहुत परिश्मान हुता हूं कि या मेरे मुला ये क्या माजरा है कि जब आप दोरों से उस्दूर करते हैं अपने दीन के बारे में ऐसा लगता है कि वो इतने खामोश इतने कंसंट्रेट करके आपसे सुन रहे हैं कि जैसे कि उनकी जिन्देश से वावस्ता है हम अपने क्यों आम तोर्टर ऐसा नहीं करता है मेरी आपसे बिजारिश है कि बाद मेरी तंजोरी होगी बाद मेरी पाद मेरी इंट्रेस्टी होगी है मगर प्लीस सुन खूने है मैं इस बाद को रिल्कुल आगास में बाजर करना चाहता हूं कि जिस दीन के रोश्णी में मैं मरीशन के एकदाम को आपके सामने इसका साथ बियान करूंगा उस दीन का तन्हा वाहिद सोर्स नभी अगरम सर्द्रदाज सुन्म की जादे गया है आप जो दीन बियान कर दे वही दीन है उसके डावा कोई और चीज इस आजमान के नीचे दीन नहीं है आप ने जो दीन पेश किया वो ऐसे पेश किया कि अल्ला ने उसको आप से लेकर हम तक मुकमल तोर पर महफूस दरीके से पहुचाया यानि इसमें कोई शुआ ही नहीं है कि जिस दीन को हम मानते हैं जिस दीन को हम समझते हैं जिस पर हम अमल करने की खुशिश करते हैं ये वही पहरांत है कि जो हम को आज से 14.00 साल से पहले आल्दा के आज़ी करूबर ने हम वो दिया इसमें ये पहस होती ही नहीं कि पतनी बात ये थी या बात नो थी अगर तहीं इखतलाब होता है तो इखतलाब किस चीज़ में होता है कि जो बात हमको मिल रही उसका मख्रूम क्या है उसको कैसे समझा जाए ये बात कि आपका बताया हुआ दीन हमको मिला है मुकंब ओधिंटिसिटी के साथ पूरे इत्मिनान के साथ कहा जा सकता है कि वो मौतबर है बालब बात मैं बुश्कू मैं तो ये बोटे बोटे डबर मासल में आए यानि मैं कहना ये चाहता हूँ कि उसके बारे में ये शुवा ही नहीं हो सकता कि ये वही बात है कि जो अल्ला के पैनमबर में हम को दीन या कोई बात मुक्तलिती इस शुवे को इस डाउन को खत्म करने की तो अल्ला ताला ने इस दीन को पहुंचाने के मांगले में दो राइटीरिया दो पैमाने दो पुरूल ऐसे एपलाइट किये कि जिनके बात मैं और आप इत्मिनान कर सकते हैं कि हाँ ये एग्जेक्टी हुई बात है कि जो अल्ला के पैनमबर में हो दीन उनमें से एक पैमाना है जिसको कहते हैं इजमाँ युनानिमिटी हुकमल इत्वाद यानि नभी से लिए और सुन्न के आमाद लिए तमाम सहाबा एकराब में उसको कहते हैं इजमाँ और दूसरा तवातुर अन इंटराप्टिट कॉन्टिनुटी वो इत्वाद के जो पहली नसल ने हुआ सबने माना वो इत्वाद तब से लेकर अब तक ऐसे है इसमें कोई एक दिन का भी गैप नहीं आया इंकिता नहीं हुआ ये इस पैगाम के मुस्टबर हुने रिलाइबल हुने का पहलुट है ये दीन नभी अकरम ने हम को दिया दो शक्रों में एक पुरान की सुर्थ में और एक सुन्न की सुर्थ में पुरान के बारे में भी अलहम्दुल्ल्ह मुसल्मानों में कोई इत्वाद है वो भुसल्मान जिनको आप और हम सुर्थ में शामी की और जांते हैं बहुत इत्वाद करते हैं इत्वाद करना रोज मर्रा का मारा मौम्दुल्ल्ह लिकिन ये अल्ला अलकरम है ये पुरान में के बारे में कोई इत्वाद है इसी तरह से सुन्न, नमाज, रोजा, अज्ज, जकात, इस्तना के पहुत से मौम्दाद के जो आप में अम्लर करके दिखाए उनके बारे में कोई इत्वाद है ये मेरा मौदू इसमुत नहीं है लेकिन सिर्फ एक जुम्ले के कौर्पर में कह रहा हूँ जहां इफिफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफफ जिसमें कोई इंटराक्शन है इसके इरावा ये बात बड़ी फिद्री है कि नगी सब्सक्राइब ने इस तीम पर अमल किया आप उसके पहद्रीन नगना थे पहद्रीन एक्जाम्ट हो थे इसमें स्वालों के जवाब थी लोगों को मुद्रित मौकों पर सिचुईशन में आ कितावी शकल में बाज हमारे अलमान और अप्टीब में बड़ी मेहनब और खुलूस के साथ मुरत्ब करके उम्मत के सामने आधिस की किताबों की सुरत प्रिश करें ये एक इसरी सोर्स है जो असल दो सोर्स के तहर हमें दीन को मजीद समझने में मदद दे ये गोया कि उसक इसकी शराख एक्स्पेलेशन है उसकी फराख कुरॉलरी है ये उसका फुटनोट है ये जो धीन है यानि कुरान और सुन्नत और फिर उसकी बड़ागत अधिस जो हमको नभी अक्रम से मिला है इस धीन के बारे में खुद कुरान ने ये बताया कि इसके जो कंटेंट्स है न करा और दूसरे को कहते हैं आप कैने सुन्नत ने ने खितार और हिकमा सुन्नत असर्थ हैं मैं अवाको उसके जो कंटेंट्स है उसके जो कुछ बयान हुआ है उनकी डो किटेरिस बता रहा हुँ जो पुरान ने बयान की किताद और हिक्मा हिक्मत पुराद मुझीद के बयान के मखादिए वो अफलागी उसूल है जिन को तमान इंसान पैदाशी कौर्ट पर इस दुन्या में लेकर आते हैं जिसकी तरफ खाय साथ नभी इशारा किया अल्वा नफसिं वहा सवाव वाल्हामा फुजूराव वतक्वाव ये इंसान का नफस ये जो मेरे बातिन की शखसित है परस्नेरिटी इसको अल्वाल्या ने इसका तस्विया किया इसको फिनिशिंग पैजिज दिये इसको इसके नो बनट सावारें जाना वो इमारत है, पहले जरा रॉस ही होती है। पर आप इस पर टेंट कर दे हैं, उसमें और चीनट ढालते हैं। तो फिनिशिंग कर दें। लगारा ने हमारी शथियत को फिनिशिंग कर चिस दी, परफेक्शन दी। और उसमें क्या किया। उसमें तकवा और फुजूर, नेकी और गदी, अच्छाई और बुराई इसको इनहाम कर दिया। ये मैं और आप तमान दुनिया के इत्सान, मुस्लिम हो या गयर मुस्लिम, ये इस दुनिया मिलेकर आप। ये वो चीज है जिसको पुराने मजीद पे कहा ये हिकमत है। और पुरान इसमें से पांस चीजों को बैयां करता है। एक सवाल पहरा होता है कि क्यों करता है, जब एक जीज पहले से मालूप मेंको उसको बैया करने की जुरूफ है। क्या ये ऐसे नहीं है कि मैं आपको कमीची कि मैंने आपको उर्दू में लेक्टर देना है तो आईए सबसे पहले अलिव देपे सीखते हैं तो आप कहाँए कि प्लीज ये काम हमें बुल जाते हैं। आप वो बात बता हैं कि जो आपके कोई नहीं बतानी है। मगर पुरान में वो बात बताई हमको जो पुरान का कहना ये है कि हम पहले से जाते हैं। मगर में क्यों बूल जाते हैं। और क्यों बूल जाते हैं। इसलिए बूल जाते हैं कि ये दुनिया की जिन्दी अल्दाने आजमाईश के लिए बनाई ते हैं। और आज़ाईश की मकसद के लिए उसने हमको आजादी दी और आजादी में इनसान अपनी आजादी को गलत इस्तिमाल करता है। क्यों गलत इस्तिमाल करता है? इसलिए कि दुनिया बड़ी रंगीन है, दुनिया में बुराई बड़ी अट्रेक्टिव है, बुराई करने के मौते हैं और अंदर एहसास है कि बुराई बुराई है और अच्छा ही अच्छा है, तो इनसान नजर नाज कर देए, इनसान भुल करके दुबारा याद कराया है, रिमाइंड कराया है, इसलिए आप देखिए कि कुरान अपने बारे में कहता है कि यह अज्जिक्र है, यह अज्जिक्रा है, यह एक रिमाइंडर है, यह एक यातिहान है, रिमाइंड तो को इसीज़ कराया है, जो आप अलड़ी जानते हैं, तो पुरान ने उसमों हमें याद करा रहा है और ये मैं अगर अर्ज़ करूँ ये दीन की असल गुनियाद है यानि अफलावियाद वो जो आप पहले से आदे हैं अच्छा इनसान बना अगर ये हिकमत नहीं आएगी इंसानियत नहीं आएगी अफलाव नहीं आएगा तो फिर आप दीन ने आगे बढ़ने से आप और मैं नहीं है कि इस दीन के पेश करने वाले अल्दा के पहनमर सल्द्लाव जेशल्म पहले अस-सादिक अल-अमीन के तौर पर अरब की सुसाइटी में उतारिख और मशूर हुए और उसके बाद आप डियाऊएथ यह भी हेटमत का हिस्सा है यह असर ही बताती है यह इमानियाथ और लावी इमान का मतलत है अन अवाइग रियालिटीज को मादना कि जो फखायक है रियलिटी हैं मगर नजर नहीं आती है क्यों मानना इसलिए कि उनको मानने के हद में तलाइद शवाहिद इतने मजबूत हैं इतने क्लियर हैं कि उनका इंकार नहीं किया जास्ट है अल्ला नजर नहीं आता लेकिन अल्ला अर्धी मौजूद्धी की निशानिया इतनी ज़्यादा हैं कि वही इतकार बरेगा कि जो जिद्धी पड़दर वगाए आफरत इस दुनिया के साथ ऐसे लिटी हुई है जोड़ा बनी हुई है कि अगर आप दुनिया मानते हैं तो आफरत को मानना जरूरी है जो नहीं मानता और पर कोई दुनिया में इतना दाड़ा खाहिश के पीशे चल रहा है कि उसको उसमें रिचस्पी नहीं तो ये एक अखलाफ है जिसको पुरान कहता है हिक्मत तो तीन के तो हिससे हैं तो कैटिकरीज हैं अल्किताब अल्हिक्मा हिक्मत मैंने आपको बदा दिया ये दरहकीका इंसान पहले से जानता है उसकी तितरत में वो एवस्त है मौजूद है डिजाइन के तौर पर मैंने काले सुचार के इन बच्चियों को सुन जाने के लिए कुल आइटी की इस चिराज स्केमाल करूं मगर की आदी नहीं है अच्छी बड़ा आदी नहीं है बड़ा दोल रगाया तो इमारे का दुश्रा चिराज नहीं तो ये आपके अंदर आपके दिजाइन में अभी जो आ रहा है जेट नहीं को पया जाए अब इसके इरावा दीन का दूसरा हिस्सा है जिसको अलकिताब कार दे है अलकिताब से मुरा है यह जो लफस होते हैं इन में बाद़ वगात सबाज में एक से जज़दा मुफ्हूम होता है यानि निसा के बड़कर एक लफ़द है आ चैन ये जून आयन, इसका मतलद है आम और इसका मतलद है पानी का चश्मा, ये दोनों उसी एक लफ्स के मतलद है, पुरान में दोनों बया हो गए है, लेकिन जहां आम पुराद है, वहां मालु हो गया स्राख सबाख से के आम उराद है और जहाँ पानी का चश्मा उराद है वहाँ स्राख सबाख से मालू जाता है कि पानी का चश्मा उराद है तो पुरान में जब ये कहता है कि नभी एसलिए असलिए को उन्यमु हुमुल किताब अवल हिक्मा उसमें तालीम दी, किताब और हिक्मत दी तो यहां स्याख सबाख से मालुम है कि किताब से बुराद किताब नहीं है बल्के गानून है, डॉब जिसके लिए एक फेड फ़र्द इस्नमाल होता है जो आपने बहुत सुना रिल्गान के महीने में इमान वारो, कुतिवा अलिकूस से आओ तुम पर रोजे लिख दिये गए, फर्द कर दिये गए तो यह लिख दिये गए, यह कोई किताब है यह खानी है, जिसको हम शरीयत भी गए जिसको हम एहकाम भी गए, जिसको अब मुझे आप सामने बियान करता यह जो किताब है, शरीयत, यह हिकमत के होते में क्यों की जाती है उसकी बज़ा यह है, कि इंसान अपनी फिक्रत और अकल की रोज़्टी में एक अच्छी अफलाती जिन्दी गुजार सकता है और लोग गुजारते भी हैं, पीछे की बज़्चीयां कुछ मेरी बात को नहीं समझी के बाबात भी करनी है गुजारती भी है, लेकि इसके बावजूद बाद अपनाद यह होता है कि इंसान तर्फ्यूजड बजाता है, इंसान रहर वासे होता है बाद पेचीदा मौामदात में इंसान समझ नहीं पाता है तो अल्लद आला ने ऐसे बाद मौामदात में अपना फैसला सुआ जिसमें इंसान अंकलिर हो जाता है इंसान अपनी अगल और फिद्रत के पावजूद सही फैसले तक नहीं कहुँच आए यह अल्ला की तरफ से जो फैसला है जो हर हर कंफ्यूदिग चीज़ हर इवेडیबल चीज़ हर इस चीज़ के बारे में नहीं है के जिसमें इंसान बात नहीं समझ पाता बनके आल्ला ने अपनी हिकमत की मुदाज़ चूंद चीज़ों के बारे में ये वैसला किया के उसमें वो अपना हिसला सुनाएका उसके इस वैसले को अल्य कितार, चानून, शरियत ले तो अल्द काला ने अपने दीन में हिकमत को बयान दिया जो पहले से हमारे अंदर का कानून है और उस कानून को बयान दिया कि जो उसने खारिक से बाज़े दिया कि इस तरह की मौामलात में अल्ला का ये फैसा है चुनाचे मैशत में भी अल्लद आला ने बार्थ एहकाम बयान थी यानी मैशत, कारोबार, पैदावार, डिस्ट्रिजूशन इसमें बहुत से मामलात को वह हैं जो इनसान अपने अखलाव में पहले से जानता है वो जो जानता है इसलिए काने रहाम कर दिया है, हर इनसान जानता है, आपने जुटनी को लना है, आपने जिस चीज़ का वादा किया है उसको पुरा करना है, आपने अपने एंप्लोईज के साथ, अपने पियर्स के साथ, जो आपके आपके उसमें काम करते हैं एदारे में, Bosses के साथ अच्छा सुलूप करना है आपने जो वादा किया है जो मौाइदा किया है उसको पूरा करना है and so on यह अफलाखियाद इतनी वाज़ है कि आज के दोर में जब यूनिवर्सिटीज एमबी ए या बी बी ए की डिग्रीज आपर करती है तो उसमें एक मजमून होता है Business Ethics जो सारी दुनिया में पढ़ाया जाता है उसमें वो दीन को आहम तोर पर बेयान नहीं करते हैं लेकिन इसके बावजूद वो इस बात को वाज़े करते हैं बहुत से अफलाती उसूल है कि जिनको लाजिमन पेशे नज़र रखा जाएगा तो वो जाहरे के मईशब के मामले में भी इसी तरह से वो उसूल मौनी है मगर बास चीज़ें ऐसी हैं कि जिनमें एक इंसान या तो गहर वाज़िव हो जाता है या उनको एहनियत नहीं देता इस वज़ा से अन मामलात के बारे में अपने खानून में अपनी शरीयत में इसको रुकुम के तौर पर बेया नहीं है ये जो मैंशत से मुदालिब मामलात हैं इसमें हिकमत की बात को अन्ला नहीं की है दो बातें की हैं एक मुस्बत तरिपे से और एक मन्दी तरिपे से पॉस्बत तरिपे तो ये बात की है कि इनसानों को इतार जिल पुर्बा तरीवी रिष्टेदारों को अपने माल में से खर्च करके उनकी मदद करके तरीवी रिष्टेदारों को पुराने मजीद ने मुआशरे के यतीम और निस्की भी शामिश करके यानि हर इनसान को ये बात मानूद है कि इस दुनिया में बास लोग हैं कि जो वाशी दौड़ में पीछे रहा उनके पास उनकी जरूरत को पुरा करने के लिए वो सामान वसाइल महसर नहीं होते कि जो दूसरों के पास हैं और ज्यादा नहीं तो अल्ला ने ये एक उसूली बात जो हमारी फित्रत में मौनूद है ये वैन भी है कि अच्छा इंसान को होता है कि जो दूसरों पर खर्च करता है और दूसरों से मुराद अपने करीभी लोग यानि आपको जड़ नेगी की तौफीद मिले तो कहीं पाँच हजार मील दूर जाके नेगी करने की जुरुत नहीं है जड़ा हमसाय के देखें तर्भी इस सिदारों को देखें वहां जो जिनको जड़ुत है उनकी मदद करना ये आपकी अबलीन से बिलाई ये है पॉसिटिव स्टेट मन्फी तोड़ पर यानि रोगने के अंदास में अल्ला ताला ने हिक्मत की बात एकी यानि जो चीज़ पहले हमारी लिदरत ने हैं के देखो इमानवालो ला तालो अमवालकुं विलकुं बाति तुम एक दूसरे का माल बातिल तरीखे से मत खाओ। लिए जब तुम बारवार कर रहे हो, एक दूसरे से लिंदें कर रहे हो, तुम्हें इस बात का हथ हासिल नहीं है, कि तुम दूसरों का माल ऐसे हासिल करो, जिसका जो तुम्हारे लिए जायद है। अब मैं आपके सामने वो पहले एहाम मईशत से मताले मैंन करूंगा, कि जो पुराने मजीद में शरीयत के शरीयत के जो आप इस दीन की शरीयत पर भी है। उसमें से एक है जगात की अदाएंगा, ये बात के आँख वो अपने माल में से खरीबों पर खर्च करना लेए। ये तो हर इसान जानता है। हर इसान जानता है। आप वाल में के वो, वो भाइक्रसौंट वणा सिर्गेट्स वो अपनी आंदनी का असी शीसर हर्च करता है। वो इसान जानता है। तो बसल्मान नहीं है। अल्ला है जगलती है। इसकी रौश्णी में करता है। वो कहते हैं कि वो जो है बुजराब जो आपका 99 फिसर करता है। जो आप वार से अफ़ादा है तो 99 फिसर करता है। तो ये माई गॉन्नेस। ये ये तवाल ही है अल्ला की जीवी फित्रत है। हम अपने उपर नी खर्च करेंगे। लोगों पर भीमारी को दूर करते गीए, भुरबद को दूर करते गीए, तालीम करते गीए, ये फित्रत है। ये तो फित्रत है। लेकि वाई चैरी एक सवाज काई होता है कि कम से कम कितना है। एक minimum limit होनी काई है। ये मैं और आप तैनि कर सकते ह। इसको तेखिया अलगारा ने और ये बताया कि वो कम से कम खर्च जो जखात है इससे कम अगर तुम ने खर्च किया तो फिर तुम्हारा ये खर्च करना अबूल नहीं कियाता है कम से कम जखात बता करनी है ये कामून बनी गया इसी तरह से अलगारा ने ये बता दिया उसना मालक है, उसको इस्तिमाल कर सकता है, यह हमारे हम जो पाद उकार यह एक लोगों के हाँ ख्याल होता है, कि गुर्बत को मिटाने के लिए सारे लोगों के असासे गस्फ कर लो, छीन दो, यह अपने दीन में इजाद़ भी दिये, इंसान अपना मालों गरीमों पर कम से कम करक्फ करने के बार बग्या माल का मालों बड़ता है, लेकि किसी भी खाव्म मलक में पहुत से एसे असासे होते हैं, एसिट्स होते हैं, जिनका कोई भी मालक jewelry होता बलकि वो भाव्मी मिल्कियत होते हैं, उस ऐसासों को, उस माल को भीSUस्स गरीमों की पेर्भूत के लिए, ये भी उत कुरान से माज़ है ये भी एक आनूर के तोर पर कुरान में बार बयान करती है इसके इनावा अल्लगाला ने ये बताया है कि जब कोई शक्स मर जाता है उसके छोड़े हुए असासे कैसे तक्सीम किये ये भी नहीं होना तहीं नहीं कर से करें के जब जबड़े होत कभी दूसरा आपके दरास करें तो अल्लगाला ने इस सजड़े को खत्म करने के लिए भी अपना कानून बेहां जो मैं बार बार कहना हूं कि कानून बार बनी करता है जहां इनसान अस खुद से कोई फैस्टा नहीं कर सकता है चुनाच चल्गाला नहीं कि लिए तुम नही अच्सीरी कानून बेहासर बियान करते हैं इसी तरह से अल्ला ने ये बता दिया कि जब तुम खर्ज लोगे खर्ज लोगे तो तुम लिखोगे उसको लिखोगे और उस पर दवार बैया हो ये लिए अल्ला ने खानून के कौन पर बैया ये है मैश्ट के बारे में दीन इस इस नाम की शरीयत के जो positively बयान है मुस्वत तरीके से तीन बाते हैं जो शरीयत में negatively बयान है जिन से रोका रहा है उन्पे एक ये है कि वो चीजें या वो काम के जो दीन में नाजायज है उनका कारुबार भी नाजायज है शराब नाजायज है कारुबार भी नाजायज है सुर नाजायज है कारुबार भी नाजायज है बेहयाई नाजायज है कारुबार भी नाजायज है एक ये बात दूसरा ये कानूं बयान किया गयाता है कि जुआ पराम जुआ लोग लोग खेटे हैं उसको पड़ी उसके एक ये श्रीतान के अमल की गंत्री जिससे लोगों के दर्मियान जगड़े होते हैं और अल्ला की याद से ये हरकत रोग भी तो चुनाचे शरीयत इस्लामी में इसको भी नाजाइस परादी है और तीसरी और आफरी चीज़ के जो अल्ला की शरीयत में मुईशत के मादले में ना सूर रिवा जिसके बार बेरी तद्रीर थी तव्मीद खरूए आप अधार रसिते हैं कित्री नवीद होनी खरूए यादि रिवा को अल्ला की नाजाइस कराती है और ये भी इंसान खुद नहीं कर सकता है आप अगर इंसानों पर छोड़ दें तो वो आपस पे जहेंगे कि नहीं है इसको जाहिज होना चाहिए कुछ कहेंगे ना जाहिज होना चाहिए अल्ला ने आस्मान से अपना फैसला उटारा कि ये ना जाहिए अब मैं आपके सामने ये बात बयान करने की कोशिश करूगा कि मेरे एक और्डिनरी अंडिस्टैंडिंग मेरे बाद क्या है इसको घराम क्यों किया गया गया और दोरे जरीब में इसकी बुर्बत के बार बगैर रिवा के बैर सूझी मौनदार कैसे हो सकते हैं सबसे पहले रिवा क्या है आप मुझे को कर्ज दे कर्ज की एक वैल्यू दे मैं अमाउंट भी कह रहा हूँ अमाउंट भी कर्ज की एक वैल्यू दे और कुछ से जहें कि हाईजाब आपने जो भी करना करें अपने अजादी इस्तेमाल के लिए या कारुबार के लिए आप में एक मुद्द गुदर जाने के बाद मेरी उस वैल्यू में एक तैश दा इजाफा लाजमन करके दे इसको कहते हैं रिवा, सूद, इंटरिस्ट ये सिर्फ जबानों का फ़र्ट है बाद एक अंग्रेजी में वो इंटरिस्ट है, उर्दू में उसूद है और अर्वी में वोरे बाद है, ये अल्ला ताला ने नाजाइस करा दिया, इसको नाजाइस क्यों करा दिया, पुराने मरी ते खुद इसको बेयान किया, ना तजल्मूना वर्णा तुज करोगे, ना पुराँ अन्पर जायती है, क्या जायती है, पतलब मैं लोगों कहता होके आगे, अल्ला के दीन को समझने में आजमी को अपनी अकल इस्तामने करने जाए है, जिसको अल्बद आणा ने बुर्का है, अपनी अकल को इस्तामन करोगे तो तुमें बाद समझने आए, और अग उससे तुमारे इल्ब में, हमारे एमारे एमान में इदाफ़ा हो। ये जल्म है, तो फिर ऐसा क्यों होता है? कि हमारे हाँ लोग बैंटों से सूद पर करदा लेने के लिए लाइने में जाई ही होती होता है और बैंट कहता है हमसे सब को जी देना कोई बना कह सकता है कि कि आप में झूल करें तो हम आप के दूल के वे में पेजल्ब के थे लिए बेजाईनी से मुंतजर दियाžण जल्म होता है ये तो और लोग बाता है कि बांज़र जल्म है, ज़रा मगे घृत दस और कि र्लम करते है बीज üz, ऐसा नहीं हो सकता तो जित जुल्म है क्या है जानि अगर सुट को अल्ला ने कराम किया और उसको खुट मयान कर दिया जैंड जियाती है और वालू जिक कैसी जियाती है जिस जियाती को पाने कि ये लोग बेदाग है तो कुछ बसना समझे लिया है मैं अपनी आर्टनरी अंडिस्टेंडिंग आपके सामने पेश करता हूँ देखें इसमें जो जुल्व, स्यार्थी, अदहलादी का पहलू है वो ये है कि जब आप मुझको एक खास लोन देते हैं एक वैल्यू का वैल्यू समझते हैं यह मैं अहां प्रिक है रहा हूँ वो वैल्यू जो मिसाल के कौर पर सोने में एक्स्प्रेस हो सकती है जिसकी एक बोदेख्रीद है जब आप मुझको देते हैं कि मैं उसको कारोबार में इस्तेमाद करूँ जो हमारे हाँ बहुत काम्याब कारोबारी अज़राब मौझूद हैं आप आपको यह बताएं कि बारोपार ऐसा हो जा रहा है कि आप कारोबार में पूरी द्यानत पूरी महनत और अपनी काभलियत के साथ मनसूबा मत्यक्त के कारोबार चलाते हैं और पूरी ऐसी वज़ा कि जो आपके इफ्तियार से पाहर होती है आपके कारोबार को पतास्र करती है नाकाम के आप रुखुमत की और इसी बदल जाती है खारज में आपकी शेय की तलब दिमांड खत्म हो जाती है कम हो जाती है वर्कर्स स्ट्राइक कर जाते हैं नाके हानी आपका जाती है and so on पहुत से सेंक्ड़ों ऐसी मुझुभार जैं कि जिनकी वज़ा से बादो पाद आदमी का कारोबार नाकाम हो जाता है बगैर इसके कि इन्सान ने अपनी तरफ से कोई वेमानी की हो या कोई नालाइक नी की हो लेकिन आप मुसर है तोि आसल भी चाहिए रहे और नजीध इदाफा भी चाहिए यह विए यह सुन्य कि यह मुझे मुझे मुनाफ़ा हो रहा है मैं आपको मुनाफ़ा बहुता हकुए मस्ल़ाइ नियुक्नों के म ук bı para आपको वी शामया ये लेकिन आप ये कह रहे हैं पहले से कि नहीं हुझे ही बता मुझे से कुछ इचस्पी नहीं है कि आपको कामियादी हो रही है नाकामिय हो रही है आपको आपका कारोबार आस्मान पर चड़ ज़ए या आपका कारोबार खाड़ में ज़ए मुझे कफ़ी असल और उसमें दस फीसद इजाफे से दिर्चस्पी है ख़दा काला ने आस्मान से अपना फैसला सुनाया कि ये घरत लेने हो सकते इस चीज़ को गुबूल नहीं किया रहा है हमारे आबादों के कहते हैं कि ये जो सूध तिजारत में होता है तिजारत में कमर्शल बैंक्स का लोन है इसमें जो इंडर्स्ट है ये ठीप है असल में जो सूध हराम था वो तो वो हराम था जिसमें लोगों की मजबूरीयों की वज़ा से उनको अरजा दिया जाता था विशाजी करानी जरीबात की हैं विश्टीमारी की कोई मुश्किल पेशा गई है आप उससे जादा जाएज है तिजारती सूध जिसमें कि आप तिजारती मकासित के लिए सूध देते हैं ये कोई वस्दा नहीं है कुरान से मिलकुल बाज़ है कि ऐसा है विए कुरान से मालु होता है कि हर तरह का सूध नाजारिस जिसमें आप पहले से इत्या करते हैं कि आप में दूसरे को जो शैदी है जो बेहनी होती है आप उसमें मजीद लाज़ी इजाफा वसूल करेंगे इसको अलगाला ने नाजायस गरार दिया है इसलिए कि अगर आप दरा वाट वर्माएं तो यह धैर अखना की चीज़ है आप को यह मालू है कि हमका भाई नुक्सान से रुचार हो सकता है लेकिन आप कहते हैं आपको इसमें किसी परिशानी का कोई इंकान नहीं है आपको अपने माल से रुचार है मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए कि यह जो अगना ने अपनी शरीयत में सूद को रिवा को हराम दिया है इसकी हिकमत मसले हैं जाए किराये और सूद के तर्मियान फरक से समझा लिए यह मसला है लोग कहते हैं यह अजीब बात है कि आपने दो करोड रुपे का कर्ज मुझको दिया और मैं आपको उस पर दस पीसर सालाना के इसाफ से इजाफी आपको सूद देरा हूँ तो यह तो हो गया ना जाए मगर उसी दो करोड की मालियत का आपने मुझे एक घर दिया आप फ्लैट दिया एपार्टमेंट दिया और उसका मैं किराय देरा हूँ आपको और वो भी तकरीबन दस पीसर ही मनता है तो वो जाइज हो गया तो यह क्या मामुझा है तो मैं बज़रिश करूँ कि इस महंदे को अगर आप समझ दें तो उमिद है कि आपको समझ देंगा जाएगा कि अल्लादारा ने जुद को क्यों ना जाइस किया रहा और किराय दो क्यों पीजाइस किया देखिए जब आप मुझे को आप एक एक फ्लैट एक एक एपार्टमेंट दें जो लेट से दो करोड़ा है और मैं उसको इस्तिमाल करता हूँ तो जब तक मुझे उसको इस्तिमाल करना है मैं उसके इस्तिमाल का रिडर्ण उसकी खिद्मत का जो मुआपजा है वो आपको देता हूँ और जब मेरा भूल होता है कि मैं इसको नहीं मजीद रखना चाहता मैं उसको वाफस आपको देड़ कहूं और कोई और चीज नहीं देता हूँ अगर फर्स कीजिए के खुदाना खासता कोई ऐसा मौकार है कि जिसमें आप की मताली के बगैर वो एपार्टमेंट तबाव हो जाए वो जाता है फादर पादर नमात करे कोई जंदरा आ गया लिए कुछ और ऐसी नागहानी आपका दा लिए तो अपार्टमेंट आपका है फ्लैट आपका है आप मुझसे यह मुतालबा लेहिं कर सकते हैं कि मैं आपका अपार्टमेंट आपको तो बही बहार से पुजूर किया है मैं तो गया वाथा टिकनिक मना लें वापस आया तो वो जमींट पी बिरावा था तो मैं आपको बिरी मैं भी जेव से निकाल गया अपको तो बही अपार्टमे आपका था और ये सम मानते कि किराएदार से उसको वसूल नहीं किया सकता इसलिए कि माने कोई और है लेकिन सूथ के मामने में ये अजीब तमाशा था कि दो क्रोड आपके आये मेरे कारवार में मैंने द्यानतदारी से उसको इस्तिमाल ही किया नुफसान हो गया आप कहते हैं मेरी असलगी दो और वजीद इसाफ़गी दो नहीं ये जानी ये ठीम नहीं इसको अल्ला ताला ने वाजिन भर्माद किया चुनाचे ये को चीज है कि जिससे मालूँ होता रहे कि इराया पिल्कुल ठीम है ये एक रिचारे के सुमुना से चीज है लेकिन सूथ ये अन्जिस्टिफाइब और एक और चीज दोरे जदीद की रहे जो आप आप सब बाशरूर हैं आपको मालूम है कि एक चीज है एक फिनॉमलन है एक अधीकत है जिसको कहते हैं कि इंफ्लेशन सुना तो बाब कैसे नाब इंफ्लेशन आपको बढ़त पढ़ते आपके आपको कोई और नी को इंफ्लेशन इंफ्ला करें आपको इसका मतलब यह है कि कीम्ते बढ़ रही है और आप एक साल पहले अपने हजार रुपए से जितनी अशिया खरीते थे वही हजार रुपए आज आप जब आजार में लेके जाते हैं तो कम चीज़ें आते हैं आटा कम आता है चीनी कम आती है वारन और और शीया तो दौर जदीद में एक इंफ्लेशन या उपके फ्रादे जर्ड यह एक हकीकत है तो क्या इस हकीकत के मौजूदगी में हम अगर इजाती रुपम लें उससे जो पॉल्वर्ड जो एंड उसके मताज़ है कि इतनी इंफ्लेशन है तो क्या यह भी सूट होगा यह मसाइब के से एक मसला है कि जो दौर जदीद में पैदा हुआ मैं एक बड़े ही और्डरी एक्स्टूजन की ऐसेट से कह रहा हूँ कि नहीं यह सुनने में इसलिए कि जो चीज आप जिस चीज से आपको रोगा गया है तो यह है कि आप दूसरे से असल से ज्यादा है यह जो करंसी है ना रुप्या जिसमें तस्वीर बनी भी उती है एक कांज पकड़ा होता है इसकी कोई हैसियत नहीं है इसकी कोई वैल्यू नहीं है सिवाए उस हैसियत के कि जो वो जाहर करती है जब आप इसको पाजार में लिजाके इससे चीज़ चरीए अगर आप इस रुपै को अपने मुल्क से बाहर ले जाएं तो ये आपकी जेब पर ये गोज होता है ये टिशू प्रेपर से भी कम अदरों कीमत का होता है मैं कहना ये चाता हूँ सिवाए इसके सिवाए इसके कि इससे आप अशियां सरीमते तो चुनाचे जब कोई मुझे अर्ज देता है तो असल में मुझे वो रखम नहीं देता जिसके मिसाल के तौर पर दो करोड अमां रुकी है ये तो एक नमबर्स है जो हमने अपनी अंडिस्टैंडिंग पहम के लिए इस ते इक्तियार कर लिए असल में वो दो करोड रुपे कुछ अशियां खरीद सकते हैं उसकी अपुवत खरीद है तो जब मैं उन दो करोड को वापस करूँगा तो मुझे असल में अपने लेंडर को कर्स देने वाले को उसकी वो कुवत खरीद वापस करनी चाहिए कि जो उसने मुझको दी थी मेरी नाकिस अंडिस्टेंडिंग ने अल्लाह ने जो अदल का तखादा किया रहे ये उसके हैं बता दे लेकिन जाए इसमें इसमें एक्तराब हो सकता है मैंने आपको अपनी बात प्यान की आप आफिर में यह कहना इसकी दुरियत आफिर कि आफिर का मुझे तपसरा करना है इस नामें कहने हमारे पौरे जदीद पर रिवा सूद से निमटने के लिए एक इदारा मुझूद में आया है and I am sure आप सब जाते हैं पूरी दुनिया में और हमारे मुझे ने जगा जगा Islamic banking के branches हैं जो आपको नज़ा आपने ये जो इसलामी बेंकारी है इसके वुजूद में आने कब मकसद यह कि ये जो पेकारी में सूद है उसका आपना है और मुसल्मान बेंकिंग को जब इख्यार करें बेंकिंग से जब फाइदा होना है तो वो बेंकिंग में सूद का आपना रहे है और वो सूद के पदैर बेंकिंग को तरे है इसके लिए इस्לामिक डेंकिन को इक्तियार किया गया है, उसकोे उस्ट्यूस कियाा है。 मैं उसमें बास चीजें पॉजिटर देखता हूँ और बास चीजें नेगे जभी डेकल ये हमेशा हो जग भी इनसान कोई काम गेंगी तो इनसानों के कामों में दूमिया भी होती है और थामिया होती है इस वजा से जिसको आप कहते हैं तन्कीद, क्रिटिसिजम, ये कोई बुरी चीज नहीं है, ये बड़ी पॉजिटिव चीज है, इससे आदली सीखता है, इससे आदली को मौामले को एक दूसरे एंगल से, साविये से देखने का मौका मिलता है, चुनाचे मैं आपको ये पॉजिव और बाज चीजें को हैं कि जो नेगटिव हैं, पॉजिटिव चीज तो इसमामिक बैंकिन ले ये की है, कि सूद की घुर्पर के हामले को नौया करें, लोगों के अंदर ये खसासियत पैदा हो गए हैं, वो सेंसिटिव हो गए हैं, कि हमें रिवा से बाहर निग बड़े कदम उठाएं, उन्होंने अपनी जिन्दगी को बदाहे रुष्टिव में डाला और उन्होंने अपना रास्ता बदल दिया, तो यह एक बड़ी एहम बात है, कि अल्ला को राजी करने के लिए, अल्ला के दीन पर अमल करने के लिए, कोई ऐसा रुज़ान, कोई ऐ ऐसी अब रविश माशने में शुरू हो, तो यह एक उसकी बहुन पॉज़जिब पर्टिबूशन है, जब इस जिन के साथ, इस एप्रोच के साथ, यह इदारा बना, तो फिर रिवार से मतालिये जो प्रॉब्लम्स थी, उनको हल करने के लिए भी लोगोंने से सुचना और जाहिए उसकी एक फिक्र होती है, कि इसी तरह से रिवार की लानत को खनी किया है, बड़ी जब्रस्टी, और यह इस्लामिक बैंकिंग की बड़ी प्रॉसिटिब कंटिटूशन है, और यगीनन उनोंने बहुत से ऐसे मावला, बहुत से ऐसे जिको कहते ना प्रॉड़क यजिस इntरिडियूस की, जिससे के आप ये मحसूस कर सकते हैं, एक बात कद्री और ने लेकिन लेकिनियुग के कुछ मसाय नियुकर को, ने इत्सार के साथ को आपके सामिल्ज़ कर गाओं, अएक ये कि मुझे पांच पसंद नही है, आख आपकि अपने कारोबारी अगारे इसलम का नाम थामिल करते है। ऐसा रखता है कि इसलम को कुमर्शनी उस दिया जा रहा है। कि लोग कैठें कि आप मुस्लमान को यह सब्रहत है। और अगर आप कुछ और रह दो आगी करे। मैंना जाल है कि आज जिसी के साथ अमल तरीके से कहना चाहिए कि यह हमने बिला सूप पहका लिए। याई इसलाम कहने का मतलब जेज़ें कि यह इसलाम है। हम जानते हैं कि इसलामी मैकारी पर खुद मुसलमान उल्मान की बड़ी कर्दी रहे। इसलिए एक तो मुझे इससे कुछ बेचैनी परिशानी ते। दूसरा है कि इसमें आज उपात मांच जैर जरूरी तोर पर अरबी इस्तिलाहार इस्तिमान की जिसकी कोई जुरूत नहीं है। जिससे खामखा बहुत से लोग यह समझते हैं कि जूछ चीज अरबी में हैं वो बिल्कु ठीक है। चनाचे गुराबहा यह अरबी का लगज है। हालना कि इसके बहुत धिर्वेट है। यह ठीक भी है कि नहीं है। तो इसमें यह एक प्रॉब्लम है कि जिसको एड्रेस करना है। तीसरी चीज़ यह है कि जो दूसरी बैक्टाई है। जिसको आप ट्रडिशनल बेक्टीज केहिते हैं। इनके और इस्लामेट बैक्टीज़ के दर्गियान हां हां का की एक खिलीच, एक टिस्टनस हाय होग्या है। अब महसूसी होता है के ट्रडिशनल बैक्टीज़ पिल्कु बलत है और Islamic banking की है के जो असल रास्ता है और मैं अब आफिम में के पाद इस सहाब का जवाब देना चाहता हूं कि क्या जो मौझेदा conventional banking है conventional banking से मुराज वो banking के जो Islamic banking के इलावा है जो आन मुरंवजाबainkin जो दुनिया में हर जगा निरी है Islamic banking के इलावा क्या ये इस नाम के मताबिद नहीं ढाली आ सकती। मैं इसका जवाब देता हूँ कि बिल्कुल ढाली कर सकती। इसका बिल्कुल इमकान है। और वो इमकान अब बहुत रोशन हो गया है। और मैं बात को मजीद वाज़िक करते हुए लेकिन इत्सार के साथ मैं ये कहरा हूँ कि अगर एक उसूल का इजाफा कर दिया जाए वो उसूल कि जो पहले ही से उनके हां मान लिया गया है एक अमली तजरबे के नतिया दें कि अगर वो शखश के जिसको करदा दिया जाए उसके बारे में के बात मालूम हो जाए कि वो इसी ऐसी बजा की बुनिया पर जो उसके इख्वार से बाहर है वो करदा वापस देने की पुजिशन पे नहीं है तो उसको मजबूर नहीं किया जाए कि वो असल रखम के इलावा कोई एक पाई भी देगा एक पाई भी देगा अगर ये वस्कूर तेह कर लिया जा रहे तो फिर पैंटिंग इस नाम के मताबिए मैंने आप से गुदारिश लिए अपनी प्रिजेंटेशन में कि असल मसला ये है कि आप मफरूस से जब वो वापस करने की पुजिशन में नहीं होता जब आप ये तपादा करते हैं उसको मजबूर करते है कि वो असल से ज़्यादा अपनी जो राफिल माल प्रिंसिपल है वो अमाउंट दे तो यही वो चीज़ है कि जिसको अलगाला ने नाजायस करा दिया है आपको मजबूरी की सुरत में एक पाई लेना दी अराम ये अगर दे हो जाये तो फिर बेंगिंग इसनाफ के मताबब हो सकती है और मैं आपसे गुजारिश करूँ कि मौजूदा बेकाई ने इस हकीकत को चान लिया है कि ऐसा करना चाहिए मदर्ब में भी अब ऐसा होना शुरू हो गया है सिर्फ उनके इस एहसास को मजीद वाज़े करना चाहिए और इस उसूल को हर जगा अपाई करना चाहिए अगर ऐसा हो जाएगा और इन्शालला हमें देखेंगे कि अल्ला ताला ने जो इप्तदा से बात बियान कर्माई थी कि रिवा नाजायज है रिवा अराम है रिवा गया अखलापी चीज़ है यह वो चीज़ है कि जो पूरी दुनिया में रायच हो सकती अपूलो पॉली हादा वस्तफ्ति रिवा नाजी है आप कुछ प्रिस्टिन्स है जो दिखेंगे मेरे पास आई है जाना है पहला स्वाल यह है कि करंसी नोट के कर्ज में बाकसी तक तो इस नोट की डैयू बिल्कुल खत्म हो जाएगी क्या आप ते नजीड के कमी सुर्थ में जाड़ा मोट देना जाएज होगा अगर ऐसा है तो क्दर की कमी का मैयार कैसे खारिक करेंगे जिने बहुत ही तर्म हो जाएगी यह भूपाल गया सर्थ ऐसा कैसी हो जाएगी मेरे को जाएगी सर्थ कम को होती है खत्म देती है तो मैंने उस ही का आपको हल बताया है कि जितनी कम होई है उसको कंपंसेट कर दे मैं अग्राइस करूं कि हदीस में यही बात ज्यान कुछी है जो उना लिया है जितना वजन जितनी क्वारटी वही वापस करो ना कम ना जैता कैसे करे मौजुदा दौर में इसके लिए पूल्स वजूद में आवे हैं इंडिक्सेशन उसको प्याते हैं यह जो कंज्यूमर प्राइस इंडिक्स है CPI यह एक मैयार है एनाम होता है कि इस साल पाकिस्तान में इतना इंफ्लेशन राओ इसमें इतलाब भी हो सकता है मैंने रसूल मैंन कर दिया तफसील पर मुझे इसरार नहीं है रसूल क्या दीन के मताबिश है या नहीं इस पर बोड़ करना चाहिए मैंने अपनी नाकिस राओ बताई के यह दीन के हैं नहीं होना लिए रुपए पैसे की सुर्थ में तर्ष लेकर उसकी असल हवी कदर वाफस करना तो फ्रोस्त है मगर उसकी बुन्याद या बेस कौन सी चीज़ होगी क्योंके मुझे चीज़ों की सुर्थ में तर्ष की बेहुत गदर में ज्यादा या कम उत्वेशी होगी वजा अतरकार है मैंने जबाद दे दिया सरफ एक और मजीद दुक्ता का बैन करना हूँ कि मैंने और आपने एक खर्ष का मामला किया है हम उसी वक्त तैय करें कि इसमें क्या उसूल होगा कि इसकी बुनियाद पर वापसी के मौते पर ये तैय होगा कि वापसी में रखन कितनी देनी है कि जो लेने के पर उसकी परचेसें पार के मताबब हो जो भी मौाइदा और आपसकी मताबिक पुजाना चाहिए और तो मौाइदा जाहरा से दोनों मिल्के करेंगे तो इससाब की बुनियाद पर ही होगा बावकात बैहने मसायर में परिया के दलाय पुरान सुनत के मताबबद ही होते हैं मगर आरा दोनों की अलग अलग होती हैं आमधारी के लिए मुश्किल हो जाता है कि इसमें से किसकी राय को इफ्टार करें क्या ऐसी सुर्ट इबाद से करने के लिए आप कोई राया हो देंगे यकीन नेगे उशादा हो सुनिए बाद यह है कि इफ्टार को जितना मुम्किन हो सब की बात सुने द्यानतारी से कान पोई करता जो काम आपने आज मेरे लेक्टर में किया सिवार चल दिए कि थ्यान से सुना और द्यानतारी से उसके नतीजे में या यह होगा आप कि नतीजे के पहुंचेगे कि अलिफ की बात से या आपका ख्याल होगा कि बेगी बात दीन के alignment या पेगी बात दीन के मताद है तो जिसकी बाद आपको द्यारतदारी से दीन के मतादित मालू हो वही आपके लिए अल्ला का दीन है उसको इफ्दार करें अच्छा मौमना ये हो गया कि आज जैसा कि आपने फर्माया कि बात वाज़े नहीं हो अलिफ भी बड़ा मुदलल है दी बड़ा मुदलल और दी बड़ा आलं बात इखल में नहीं आ लिए पिर उसकी बात मानें कि जस बाद का ये रिखें मेरा सवाद आप से ये है कि अलिफ भी आलं दी भी आलं और भी आलं और सब कह रहा है मारी बात से ही तो मैं क्या करूए जब मुझे ये मेस्सिफो जाए कि दे की बाद से मेरे मिए तो पिर गोही इन कि और द्यान को सुनना है, और तारीरं के साथ उसके बास जो बास मेरे समीर, ने अकल میں वाज़ हो जाए कि ये बास दीन की बास आप मुझे बदाये में मानुला के जिक पर मेरा एदमाद है एक शक्स सुरत हाल है मगर मगर उसके और बहुत से नादार अप्वार हैं मगर उनको एक तरफ रखकर वो मुरुदन खाने खाता रहता है आला से आला रहाइश के इस्तिमार करता है क्या गरीब से सब्सक्राइब करके किस तरह का तायुष अक्लुल अम्वाल बिल्पादे में नहीं आएगा देगें सवाल करने वारे जोने वो अन्हुत बहुत खसास है और ये बड़ी अच्छी बात है आप ये एक एहसांस दिराते हैं लेकिन फुरा सा वड़ा परात है एक सब्सक्राइब करें लेगें अल्ला ने ये भी इजाज़त दी रहते हैं कि अल्ला की कि दिये हुए मार को ऐसे इस्तेमार करो के शुगर बुलाई पैदा हो ये ना हो के आप ने गरीबों जिस्वीनों को की मदद करनी शुरू कर दी और आपकी उलाद आपको गालिया दे अधिक तबादल होना चाहिए ये बात आपी ठीक है ये बिल्कु सही है कि इफलास वीमारी परिशानी के माहौल में आयाशी की जिन्दगी जो है इसमें एक अच्छे बसल्मान एक शरीफ नफस इंसान को दिल में एक मलाज एक पॉंश्यंस में गिर्फ हैसूस होना जो आशूर कि अच्छे बुसल्मानों के अंदर होता है लेकि बस इतनी बात है बात ऐसे करें कि बात पहुंच जाए ना कि ऐसे करें कि उसके बाद आदमी का यारे इस बंदे की अगली आइंतागली को बात से कोड़ा और सब्सक्ता है ने आप बात पहुंचाएं और आप बड़ी मेहूब चीज़ है आप किसी की उधार या इसनों का असल दीमत से ज़्यादा खरीद आपके जुम्रे में रखते हैं ये सूद है के नहीं है आप बुदारे शेयर कि ये को इनक गारी या मतान या कोई की ऐसी शेयर कि जिसकी नौईयत ऐसी होती है कि जब आप इसको इसको इस्तिमाल करते हैं तो वो खत्म नहीं होती है बलके परतरार रहती है इसमें जब रखम दूद की जाएगी उसको सूद नहीं कहेंगे उसको किराया गारी पर किराया दिया जाका है मकान पर किराया दिया जाका है रुपए पर सूद दिया जाका है चावल पर इनको दोबारा प्यता करना पड़ता है। मकान, गाड़ी बगएरा ये जब इस्तेमाल होते हैं तो ये खतम नहीं होते हैं। ये टाइम रहते हैं। इसलिए इन पर जब आप अमाउंग देंगे तो ये किराया होगा। और ये जो हमारे नाम तोर पर स्कीमे हैं इसको मैं नाम लोग बालखाद गलत देते हैं। ये हाइर परचेश होती हैं। यानि आप में परचेश भी दिया रहे और आप किराया भी दे रहें। पांच साथ के अरसे में गाड़ी आपकी हो जाती है। इस गळारान में हम जो इंस्टॉलमेंट देतें हैं, इसका एक हिस्सा होता है, कि जो किराए पी जानेप जाता है और दूसरा हिस्सा होता है, जो असल की जानेप जानेप जाता। इसमें कोई प्रावलर्म नहीं है सभाए SK के जरा उसका कॉंट्रेक्ट ठीक तरह से प्यान सिपना चाहिए इन्हामी बॉंड्स और इस्ट्रोंस इमें जिनमें तमाम सुरागा देशुदा शरायक पर मत्तफिक होते हैं उनका क्या होकम है लेकर मेरी ओपीनियन्स है आपको इससे मत्तफिक होने की जरूरत नहीं है मुझे इन्हामी बॉंड्स में दोनों प्रावल्म्स नजरा आठी सूथ की भी और चुएगी सूथ इस तरह से कि जर्में इन्हामी बॉंड्स में ये किया जाता है तो ये कुछ जुआ भी हुआ, कुछ सूथ भी हुआ बल्लाहु आरभ बिस सवाब मैं एक कॉशन करूंगा कि इसको अवाइट दिया जाए इन्शूरंस के दोग पहलू है इन्शूरंस का एक पहनी ये है कि वो आख को किसी नागहानी आफ़र पर आखी मदद करते हैं एक पहले से तैशुदा वाइदे की बुनियाद पर मैं जितना एक समझा हूँ इसमें कोई परच देगा इसमें जो प्राब्लम है वो ये है कि अक्सर इंशूरंस कंपनीज जब आख उनको अपना प्रीमियम देते हैं तो वो आख की और बहुत से दुसरे कालिसी होल्डर्स की प्रीमियम की रखन को सूदी बुनियादों पर इंवेस्ट करते हैं ये उसके अंदर एक अबाहर बनती है जिसको के दूर करने की कोशिश करनी चाहिए मेरा ख्याल है कि तकाफल कंपणी जो के इसके मतबादे के तौर पर आई हैं इनमें ये एक खुबी है कि वो सूद के उस पहलू को अभॉइट है मैं इस वज़े से ये समझता हूं कि आँए इंशूर्स कंपणी से अगर आप फायर इंशूर्स या किसी तना की और कार की एक्सिडेंट की इंशूर्स वारा कड़ाते हैं तो ये तो ठीक है आप बहुए कैसे ठीक है जब इसमें सूद है भाई इसको अभॉइट कैसे कर सकते हैं मैं जब इसार के दौर पर नम्ज में बढ़ाता था तो मुझे तनखा मिलती थी और वो तनखा ज्यादा एक कान यह है कि एक एंडॉर्मेंट फंड से मिलती थी जो उन्होंने इंवेस्ट किया वाई था इंवेस्ट की बुनियाद पर वहां से सूद आता था और मेरी तनखा आ जाती थी तो भाई मैं तो इसलामिक सेडिस बढ़ा रहा था तो अब मेरे का बसूर है इतना जादा ना मुझको आपको तन करें कि मुझे पाइस्टान चोड़के बहुताना पड़े इसलिए पाइस्टान सूद पर चाल रहा है तो एक रियलिस्टिक भी होना चाहिए आप जबाब दें है उस चीज़ पर जो आप काई जबेदारी जो आप की पहunÇ से भाहर है मेरा रभ जानता है क्यों मेरी जिल्मेदारी नहीं है मैं उससे के परेशान हूँगा अपने आप को आमादा करूँगा कि मैं अगर कुछ कर सकता अजिको पुलूँ लेकिन जिन्दगी को ना मुंके नहीं बनाना चाहिए इस वज़ा से मैं समझता हूँ कि तो life insurance है उसमें एक problem है उसमें तो return आनी शुरू होती है वो return इंक्रिस्ट की बुनिया कराम तोर पर होती है उसको अगर आप avoid कर सकें तो बाती मामला उसके कोई बैंकों ने लोगों के अंदर सूप की खुर्मत का एसास तो पैदा कर दिया है मगर क्या है कि आप समझते हैं कि इन बैंकों का फराहूं करदा सिस्टम मुकमत बौर पर गयर सुदी है अगर नहीं है तो ऐसे असास लोग प्रिक्टा करें आपका कोई लाया अमल है मैंने टायमत को पेचिए बहुत सादा है नहादत सादा है बाद हमने उसको पेचिदा बना दिया ये बाद मैं किसी रहर मुस्रिक को भी समझा सकता हूँ अलहम्दोल्ला इस वूद में प्रावडम क्या है और समझा ही नहीं सकता वो अलड़ी समझने की तरफ फुर माइल हो चुके सरक ये उटो कहना है कि हमारा रख ये कहता है कि जब तुमने किसी को खर्श दिया और तुम उससे वापस मांग रहे हो और वो वाक्सी की पॉजिशन में नहीं है तुम उससे नहीं लोगे वापस सिवाए उस रखम के ये असर थे और वो भी अगर तुम माफ कर दो तो अच्छा है इनकाना जूप उसर दे अगर तुम्हारा मगरूज मुश्किल में है वो नजरतु के लावे सरा तुम उसको मुखलर दो जब तक कि वापसी की पॉजिशन में नहीं वाँ तसर दो और ये वाँ कि तुम माफ कर दो वो अफ़ए उल्ला क्यों ये जादा बेते रहे ये अलहम्दुलिल्ला मैं किसी गहर मुस्मिन को भी समझा सकता हूँ ये बड़ी सादा चीज थी हमने इस्लामिक बैंकिंग में जो एक प्राब्लम करदा कि वो ये कि उसको प्रेचीदा बना दिया तो उसको सादा रखेंगे तो इन्शालला माउम्दा आसानी से हलुज़ रखेंगे जारे हर तद्रीव में एक तद्रीव होती है लेकिन अगर आप समीते से ताहंबल से गलायर के साथ तद्रीव से बात करेंगे तो सही बात हमेशा फ्रेची है पुराब चाबिज़ सूद घटता है बढ़ता नहीं है तो निजाम-बेंगारी में सूद से कौन सा अधाफा मुराब है जब पुराब इस तरह की बात करसा है इसे फुराद हकीटि खटना और खब्रमाद हो, हकीटि खटने से पुराद ये, ऐसे खुदा की मिगाव में, आफ जरत में और दुनिया में परकत बिल्रास, तो ल्दा के हां सद्वक्ता बढ़ता है, दुनिया में इस से आखको परकत बहुत, परकत एक बड़ी बसी चीस है आपका कम माल आपके ज्यादा काम आ जाता है जो आप भर्च करते हैं वो आपके लिए दुनिया और आफरत के पहलों से फाइदेबन होता है तो पुरान में जब ये कहा है कि खुदा की निगाह में सूद बढ़ता नहीं तटता है और सब्का बढ़ता है ये सब्के उसका वो हकी की मफ़ून है ना ते फिगर्ज में इंशॉरंस की कोई भी सूर्ट हो क्या वो जाइज है निजाम ए तकाफुल का जो निजाम राएज है इसकी इसलामी हैसियत वाज़े के मैंने मुदाइज करती के इंशॉरंस कंपीज में सूद का महामला अगर का दिया जाए तो वो भी है तकाफुल इसकी कोशिश कर रहे हैं और अगर उन्हें इसमें काम्यादी हासिल कर ली है तो आप शूर में को इस शूरंस कंपीज के मकादले में बाज तेहलों में वाज़े तोर पर आप सुभी करें इवाज़े तोर पर आप सुभी करें Evaluation of money is a fact when saving certificates which promise profit is it not halal? Because value will change after a certain time, 3 years, 10 years मैंने तो यह बाद ब्यान कि है In case when you are taking the loan back the amount that you are getting is the equivalent of the real value of what you have given it's absolutely okay However, you have got to be careful आप को कुछ असर्टना होगा एक अल्ना से डरने वाले एक साज की तरा के, you know, the amount that you had invested to begin with in the year 2010 and then for example, what was its purchasing path and compare it with the purchasing path and it would enjoy it now, today If what you are getting is less than or equal to it, then it's absolutely fine To want penny more is what you cannot get बस्य बात है जो मैंने आपको बार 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 बैंक की है तो उन्ही से पही बात समझ में आगे उपी मानने की कुछ दूदी बैंक में ड्रॉक करना ठीक है या नहीं महाँ पर काम करेंगे तो शैफ्ति मिलेगी फिर वो पैसा सुच्कूत में कैसे ऐसकता है तो हमें एपी महनत यूद के बशस मेरेज़गा तेंक नहीं गार तरफ बढ़ा दिया है तेंक बड़ी महनत करता है जनाम बड़ी महनत करता है लोगिक जान लिराज़ता लेकिन बारना जायज़ता तो मेहनत आफी नहीं होती। लेकिन मैं अल्ला माप परे नहीं करागी यह बैंक के काम करें माप परें। हमारे हम बैंक्स एक रियालिटी है। इनको हमारा सिस्टम सपोर्ट कर राए। इसमें इंफ्लेशन का भी एक फैक्टर है। इसमें बेहतरी के भी एक पानाद है। काहम बहराद एक प्रॉब्लम तो है ना कि इसमें सूर्व मौझूद है। इसलिए जो इहत्याद करें वो तो जाहर है कि फिर अपने आपको कोशिश करेंगे किसी मतबादली की तलाश करें। लेकिन जो जह महां मौझूद हैं तो एक और पुरान में बात प्यान की है कि अगर इंसान बाद बाद मजबूर हो और इसके पास मतबादल ना हो तो अगर वो गैरा बादल मला आरें बगैर शौक और रहबर की और उतना जितना उसकी जुरूरत है उसको गर वो इसक्वाल करता है वाइन लाव भूर रही तो लाव करने वाला है मैं जानता हूं बाद लोगों ने हिम्मत करके कदम आया और उनके यह आसानिया हुए और बाद अपार फिर एक तबीर अरसे तक बेरुदगार रहें अल्ला यह भी नहीं चाहते इस दोर में अब ऐसा एलान रुकूमत की तरफ से नहीं हुआ जैसा एलान उस जमाने में अल्ला की तरफ से हुआ था कुरान मजीद में कि अब भी अगर की शूद नहीं चोड़ोगे पाजरूं भी हर बिन अल्ला यह बर रसुलिए तो अल्ला उसके रसुलिए के खिलाब चंद के लिए तेगार हो जाओ यह प्यान असलिए इस पाक का एलान था कि अब अगर जो सूदी कारवान करेगा तो इस वक्त मुसल्मानों की हुकूमत जो अल्ला उसके रसुलिए के तालीमान की रौश्टी में पाइन हुई है तो चंद करेंगे से लिए तो आज की हुकूमत तो यह नहीं की है इसका मतलब भी है कि हमें अपने उन बहुत बाईयों को यह बताना है कि जो यहां काम करते हैं कि भाई इसमें के प्राबलम है इसको दूर करने की कोशिश करें और अगर आप कोई और अल्टर रजब देख सकते हैं तो बहुत अच्छा है लेकिन इससे ज्यादा को बहुत सफ़ बाद करें इसलिए के यहां के हाला तब के हालात सब्सक्राइब हैं और उमीड है के हम रिवार के आजमे की तरफ बढ़ दें What will a woman do if she is a widow and has no child? So she wants to invest her money in defense saving certificates What Islam says about it? Is it allowed? नेकर यह मैं पहले मैं पहले मेंशन कर चुका हूँ कि यहां कि there are two things, एक भो यहां कि inflationary effect के नतीचे में whatever additional amounts you get apparently जो जाहिर में नदराएब, that is to me absolutely quotient इसलिए कि both it is offsetting the inflationary effect purchasing power का आज को रिटर्न राएब और दूसरा यहां कि जो cases आप जाहिन करने है widow के और pensionals के चुके because they do not have an alternative arrangement of revenues they because they are in difficulty the almighty hopefully is going to be lenient in their case जाहिस को अभिबी कह सकते मगर यह अलाही की तरफ सहराज है कि जो भुश्कित में कोई ऐसा काप करता है कि जो otherwise ना जाहिस है और वो करता है जैरा बानु बदा आदिम बगैर रह्मत शौक के और उतना इतना उसकी जुरुवत है तो Allah माँपड़ माता है is the GP fund we get after our retirement type of interest or not लेकिन इसमें भी there are two points उपी एक point of view यह है कि GP fund जो आपको मिलता है जिसको कि आपके employers invest करते हैं किसी interest based security में तो उसमें जो interest का हिस्सा है वो आपको निकाल लेना चाहिए एक point of view यह दूसरा point of view यह है कि यह जो कुछ भी आपको मिलता है यह आपके employers की तरफ से आपको एक facility जैसे कि जो salary मुझको मिलती है यह salary मेरी मेरी मेहनत का नतीजह है मेरी मेहनत का मौफजा है इसमें अगर वो suit से भी देते हैं तो यह मेरा direct concern नहीं तो इसी तरह से यह point of view की है GP fund में भी किसी उसूल को मान लेना चाहिए अब probably एक सही बात ही होगी कि जो पहला point of view है वो एहत्यात के पहलू से ज़्यादा वेडर है लेकिन अगर कोई दूसरा point of view की इस्टियार करता है तो उसको आप ना जाएज़ नहीं कह सकते है जो लोग मजबूर नहीं है अगर वो असन्द से जाएज़ वापस करें तो क्या वो रिवाद ही होगा देखें अगर एक नहीं बात आपने शुकर दी रिवाद लेना ना जाएज़ है रिवाद देना तो वो मजबूरी है वो एक्सक्वाइटेशन है कि जिसकी बज़ा से आप अल्दा नहीं उसको हराम किया है पुरान में जहां भी रिवाद की केंडनेशन को बेहां किया है वह यह परमाया है अल्दीना या कुरूनर रिवाद वो लोग के जो सूद खाते हैं सूद देने वाले भी मुझे में यह बाद लोगों को इसलिए ख्याद हुआ एक हदीस में बातमयान हुई कि वो लोग जो आकेनों रिवाद वो मुझे रिवाद के खाने वाले और रिवाद कीए खिनाने वाले दोनु बरादर हैं तो लोगों ने रिवाद का क्hिनाने वालाровा रिवाद देने वाला समझा मेरी अपनी ओप्टीयन में अधीस में बात प्यांदब की अपनी है कि रिवा का खाने वाला रिवा का कि किनाने वाला नहीं उसका एजेन्ट जो मझबूर लोदो और लदो जो निखने वाला जो देता है वो तो जाहर है कि दीश्वुजिशन की जसे जिसमें वो एक्स्ट्रॉइट गुरा है, अल्ला ने इसको अराम करा लिया। PLS सेविंग अकाउंट जायज है नहीं है। यह पुराली बाती है। PLS सेविंग में अगर आपनों ने इंवेस्ट ऐसे क्या हुआ है कि जिसमें मुझे गारंटी देतें कि जो इंवेस्टमेंट है वो इंटरेस्ट बेस इंवेस्टमेंट नहीं है तो फिर दाहिरे चाहिज है। बेर अपनी इस्टेंडिंग कि है कि जब वो ऐसा दावा करते हैं तो इसमें 50 पीसद टुच होती है। और 50 पीसद को कुछ ऐसे प्रॉड़क्स में काम करते हैं कि जिनमें और रिवा में कोई फ़र्ट नहीं है। अन्हम्दु इल्दा लिए अज़ान करते हैं।